नमस्कार, NewsClick की इस खास पेशकश में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे मोदी सरकार के तीन साल और इन तीन सालों में औरतों के मुद्दों का क्या हुआ। इस मुद्दे पर बात करने के लिए हमारे साथ हैं एडवा से जगमती सांगवान। हमारे प्रोग्राम में आपका बहुत बहुत स्वागत। तीन साल मोदी गवर्नमेंट के पूरे हो रहे हैं और इस आपके हिसाब से इन तीन सालों में औरतों के मुद्दों का क्या हुआ, वो उनके एजेंडा पे हैं या नहीं है?
पहला ही बजट जो सरकार का आया उसी के अंदर जो भी स्कीम्स महिलाओं के लिए परफॉर्मिंग स्कीम्स जिनको कहते थे, जिसके अंदर आंगनबाड़ी है, जिसके अंदर आशा वर्कर हैं, जिसके अंदर मिड डे मील की योजनाएं हैं, ये इस तरह की जितनी भी योजनाएं थी जो असल में महिलाओं के कुपोषण के खिलाफ या एडोलेसेंट या छोटी बच्चियों के लिए जो काम कर रही थी थोड़ा बहुत, उन सब के बजट जो हैं वो लगभग आधे कर दिए गए उस तरह से। और इसी तरह से जो सेफ्टी सिक्योरिटी के ऊपर जो भी बजट की इन्वेस्टमेंट होती थी उस सबको भी हटाया गया। फॉर एग्जांपल, जब महिलाओं के ऊपर लगातार हिंसा बढ़ रही थी, निर्भया केस के बाद पूरे देश के पैमाने पे एक आक्रोश देखने को मिला, तो उसके बाद केंद्र की सरकार ने कहा कि हम हर जिला के अंदर जो है एक ऐसा सेंटर बनाएंगे कि किसी भी विमेन के साथ कोई सेक्सुअल असॉल्ट है, कोई वायलेंस है, तो वहाँ पे एक ही जगह के ऊपर वन स्टॉप क्राइसिस सेंटर, एक ही जगह के ऊपर उसको सब तरह की सुविधाएं मिल जाएं और जल्दी न्याय की प्रक्रिया को जो है आगे किया जा सके। लेकिन इस सरकार ने आते ही उसमें भी ये कहा कि नहीं, जिलों पे नहीं, एक राज्य पे बनाएंगे हम जो है। अब राज्य में जैसलमेर में किसी महिला के साथ अगर यौन हिंसा हुई है, जब तक वो जयपुर आएगी, जब तक वो कंसल्ट करेगी, तब तक उसके साथ क्या नहीं वहाँ पे घटित हो जाएगा। तो बिल्कुल इन्होंने सेफ्टी सिक्योरिटी को लेके, दूसरी विकास योजनाएं जो परफॉर्मिंग थी उन सब को लेके तीनों बजट में लगातार कटौतियां की हैं। जबकि पहले थोड़ा सा ये बना था कि जेंडर बजट की तरफ कि thirty percent, forty percent of the total budget it should be invested for women welfare schemes, वहाँ से बिल्कुल चीज़ों को जो है वो गायब कर दिया है। नॉन प्रायोरिटी सेक्टर में एक तरह से उनको तमाम योजनाओं को धकेल दिया है। और उसमें भी फिर लागू करने के स्तर पर अगर देखें इन स्कीम्स के बारे में, हाँ, उसमें रणनीति ये नज़र आती है सरकार की कि इन सारी स्कीम्स को जो है वो स्टार्व किया जाए। तो उन योजनाओं के ऊपर जो बजट जाना चाहिए था उसको मतलब सेंटर की तरफ से, स्टेट की तरफ से, जहाँ पे भी वो भेजना चाहिए, लगातार डिले है।
तो इन्हीं स्कीम्स के साथ एक और स्कीम है पीडीएस, जो कि फिर से महिलाओं को डायरेक्टली अफेक्ट करती है। मतलब एक कोशिश चल रही है कि किसी तरीके से इस सिस्टम को बर्बाद किया जाए, लेकिन मोदी गवर्नमेंट के अंडर तो मतलब इस सिस्टम पे जो अटैक है वो बहुत ही ज़्यादा तेज़ हो गया है। दूसरी चीज़, अब इस पीडीएस सिस्टम को, राशन की व्यवस्था को आधार कार्ड से जोड़ने का एक प्रस्ताव आ चुका है, तो इस आपको क्या लगता है कि इससे क्या असर पड़ेगा इस पूरे व्यवस्था पर?
देखिए, पीडीएस का जो खाद्य सुरक्षा का सवाल है, ये महिला संगठनों का और ख़ास तौर पे एडवा जैसे महिला संगठन जो बिल्कुल आ, नीचे के ग्रास रूट लेवल की महिलाओं को संगठित करते हैं, हमारे लिए ये बहुत ही अहम मुद्दा रहा है। शुरू से हमारे संगठन जो है उसमें हस्तक्षेप करते रहे, लेकिन अब हमारा अनुभव ये बताता है कि उसके प्रति भी जो सरकार का जो रवैया है आज के दिन, वो ये नज़र आ रहा है कि उसको भी मतलब जो वो आ, उसके अंदर जो राशन मिलता है उसमें जो कंडीशनैलिटीज़ लगाई गई हैं कि कैश ट्रांसफ़र किया जाएगा, आपका जो है स्मार्ट तरीके से उसका मतलब सप्लाई की जाएंगी, ये सारी जो कंडीशनैलिटी जो लगाई जा रही है, हमारा अनुभव ये बताता है कि इन्होंने व्यापक पैमाने पे गरीब और डिजर्विंग जो महिलाएं थी, जो परिवार थे ऐसे, उनको एक्सक्लूड किया है ये बेनिफिट से जो है। कौन नहीं जानता कि इस देश के अंदर किस तरह की बैंकिंग व्यवस्था है, किस तरह की यहाँ पे कंप्यूटर इंटरनेट के जो सो कॉल्ड ये डिजिटल इंडिया जो कहा जा रहा है, यहाँ पे यूनिवर्सिटीज़ के जो बैंक्स हैं, यूनिवर्सिटीज़ के डिपार्टमेंट्स जो हैं, ग्रामीण एरिया में चले जाओ वहाँ पे आपके कंप्यूटर काम नहीं कर रहे। पीडीएस के लिए किसी की दुकान में कहाँ पे ये काम करेंगे? तो ये सारे अव्यवहारिक इस तरह की शर्तें थोप के और एक तरह से मतलब पीडीएस को जो है वो ख़त्म करने की एक आ, योजना जो है वो नज़र आती है। और ख़ास तौर पे अभी जो सरकार ने किया है, खाद्य सुरक्षा कानून में हमने ये प्रावधान करवाया था महिला संगठनों ने कि जो महिलाएं हैं जब उनको डिलीवरी होती है तो उनको पूरा खाने को नहीं मिलता, गरीब महिलाएं जो हैं, और इसकी वजह से बच्चे के लिए भी और उनके लिए भी लाइफ लॉन्ग उसकी इम्प्लीकेशंस होती हैं। तो छः हज़ार रुपये उनको खाद्य सुरक्षा के माध्यम से मिलने चाहिए जब डिलीवरी का उनका है। पहले तो उस प्रावधान को देश में लागू ही बहुत कम किया गया और अभी सरकार ने मतलब ये कर दिया कि केवल एक बच्चे के लिए वो दिया जाएगा। तो ये आ, कितने बड़े हमले हैं एक तरह से आ, आ, जो गरीब लोग हैं वही राशन व्यवस्था के का लाभ उठाते हैं, वही उसके ऊपर निर्भर करते हैं और उनके ऊपर मतलब छुपे रूप से भी और खुले रूप से भी दोनों तरह से हमले जो है वो किए जा रहे हैं। और अभी भी मतलब वहाँ पे राशन की सप्लाई की दुकान पे जब हम जाते हैं, वहाँ काम करते हैं, देखते हैं, जो राशन की क्वालिटी जो है वो बहुत ही ख़राब है और उसमें भी डिलेइंग टैक्टिक्स जो सरकार के पार्ट के ऊपर हैं कि आ, मतलब दो महीने का इकट्ठा देंगे, तीन महीने का इकट्ठा देंगे। गरीब के पास उतना पैसा नहीं होता कि भी वो दो तीन महीने का इकट्ठा खरीद ले इस तरह से। तो ये जो आ, ये आ, अब आधार कार्ड की जो शर्त जो है वो उसके साथ लगाई जा रही है, जबकि सुप्रीम कोर्ट जो है वो लगातार इसको ये कह रहा है कि भाई इस तरह की जो योजनाएं, वेलफेयर स्कीम्स जो हैं, उसमें कंपल्शन ना बनाई जाए। आधार कार्ड के साथ इसको अगर जोड़ा जा रहा है जहाँ पे भी, वहाँ पे और भी एक्सक्लूजन जो है व्यापक पैमाने पे हो रहा है और बहुत ज़्यादा मतलब आपराधिक रवैया जो है वो राशन डिपो की जो व्यवस्था है और खाद्य सुरक्षा को जो सवाल है इसके प्रति देखने को मिल रहा है।
हाल ही में एक मीडिया रिपोर्ट आई जिसमें ये कहा गया कि 2016 में औरतों के औरतों पर होने वाली हिंसा, उनके खिलाफ होने वाले अपराध में बढ़ोतरी हुई है, जबकि मोदी गवर्नमेंट ने का एक भी बहुत बड़ा नारा था उनके चुनाव के दौर में कि वो आएंगे और औरतों की सुरक्षा उनके लिए एक बहुत मेन एजेंडा रहेगा। तो इसके बारे में आप?
देखिए, आपने बिल्कुल सही कहा कि हर तरह का अपराध जो है महिलाओं के प्रति उसके अंदर बढ़ोतरी हुई है। उसमें यौन हिंसा है, उसमें दहेज हिंसा है, उसके अंदर छेड़छाड़ है, उसके अंदर घरेलू हिंसा है। और ये इस वजह से हुआ है क्योंकि इस सरकार ने आके जो भी कायदे कानून थे जो महिलाओं की सुरक्षा के लिए बनाए गए थे उन सबको संदिग्ध बना दिया। इन्होंने आते ही ऑर्डर जारी किया कि दहेज की कोई भी कंप्लेंट आए किसी थाने के अंदर तो आप एकदम कार्रवाई नहीं करेंगे, उसको शक की नज़र से देखो, वो झूठी रिपोर्ट हो सकती है। और इस वजह से अब जो नीचे के जो थानेदार हैं, जो पहले से मतलब पैट्रियार्कल माइंडसेट के बिल्कुल एक तरह से सेंटर बने हुए होते हैं, जो वो उनको तो एक इशारा चाहिए था ऊपर से, अब वो उस उन केसेस को दर्ज ही नहीं करते हैं। और जो भी दूसरे कानून जो हैं, छेड़छाड़ का है, ये सब जस्टिस वर्मा कमेटीज़ की जो रिकमेंडेशंस है, उन सब के खिलाफ इवन मंत्री लोग जो हैं वो शरेआम बयान देते हैं उनके खिलाफ जो है, अधिकारी उनके खिलाफ बोल रहे हैं, निरुत्साहित किया जा रहा है बोलने के लिए उनके महिलाओं पर होने वाली हिंसा को। और फिर जो कानून बनने चाहिए थे और भी, फॉर एग्जाम्पल ऑनर किलिंग के खिलाफ लगातार जो है पंद्रह बीस साल से यहाँ पे आंदोलन चल रहा है कि ये हिंसा युवाओं के साथ बढ़ती जा रही है, इसके खिलाफ कानून होना चाहिए। लेकिन इतना डिसअपॉइंटिंग इस सरकार का रवैया है। पिछली जो तेईस जुलाई तेईस जुलाई को कैप्टन लक्ष्मी सहगल के जन्मदिन पे हम मंत्री से मिले थे कि आप ये कानून बनाइए। उन्होंने क्या कहा, सदानंद गौड़ा जी वो कानून मंत्री थे उस समय पे देश के, He said, oh, you are here for the enactment of a law against honour crime and honour killing. I have a fear that it will be misused like the S C S T Act and Anti Dowry Act 498 A Act. आप ये देखिए, मंत्री ये बात कर रहा है। जो कानून बनाने चाहिए थे महिलाओं की सुरक्षा को लेके आगे जो प्रक्रियाएं बढ़ानी चाहिए थी, उनको सबको रोक दिया गया। कानूनों की जो इम्प्लीमेंटेशन होनी चाहिए थी सख्ताई के साथ जो है, उस पर ढिलाई के पूरे संकेत दे दिए। और अब नतीजा ये हो रहा है कि नीचे के स्तर पर आए दिन खास तौर पे जो नौजवान लड़कियां हैं, जो दलित महिलाएं हैं, जो गरीब तबके की महिलाएं हैं, जो माइग्रेटेड लेबर हैं, जो इतने बड़े पैमाने पे लोगों को अपना पेट पालने के लिए माइग्रेट करना पड़ रहा है, लेकिन उन माइग्रेटेड लेबरर्स की लड़कियां और उनकी महिलाओं के साथ जो है, और डेफ एंड डम जो लड़कियां, जो जितना वल्नरेबल है वो उतनी ही भारी कीमत अदा कर रहा है। मतलब एक खास तरह का संकेत नीचे तक की जो प्रशासनिक मशीनरी जो है उसने ले लिया है कि वर्तमान जो BJP की जो सरकार है, महिलाएं उनके लिए कोई प्राथमिकता का, जनसंख्या की आबादी का कोई हिस्सा ऐसा नहीं है, इसलिए जो चाहे वो करो वहाँ पे।
महिलाओं की सुरक्षा के साथ ही मोदी गवर्नमेंट, मोदी जब चुनाव के लिए कैंपेन कर रहे थे 2014 में, एक दूसरा बड़ा मुद्दा था और ख़ासतौर से जब BJP ऑपोजिशन में थी, विपक्ष में थी, तब वो उनका एक दावा था कि अगर हम जीते तो हम तुरंत जो विमेन रिजर्वेशन बिल है उसको पास करवाएंगे। लेकिन 3 साल हो गए हैं, वो बिल कहीं एजेंडे पे नज़र नहीं आता है। तो आपको लगता है कि सही में ये गवर्नमेंट चाहती है इस बिल को पास कराना?
हमें तो ये लगता है कि भाई वो महिलाओं के आरक्षण के लिए जो आकर्षण था उसको वोट में भुनाने के लिए इन्होंने ये वायदा किया है, नहीं तो तीन साल में वो एजेंडा पे लेकर क्यों नहीं आए उसको, और इसके बावजूद नहीं लेकर आए कि हम एक साल होते ही सरकार का, तभी विमेन ऑर्गेनाइजेशंस का डेलीगेशन जो है वेंकैया नायडू जी जो पार्लियामेंट्री अफेयर्स के मिनिस्टर हैं उनसे जाकर मिला था कि जितना आप डिले करेंगे उसकी इम्प्लीकेशंस है महिलाओं के लिए, क्योंकि केवल पार्लियामेंट से नहीं होगा, संवैधानिक संशोधन है, नीचे आपको विधानसभाओं से करवाना पड़ेगा। जितना लेट होगा अगले पाँच साल के इलेक्शन जो हैं वो निकलते जाएंगे। तो हम तो इसकी कीमत दे रहे हैं भाई ये सारे की। लेकिन उन्होंने कहा वो प्रधानमंत्री जी बहुत ज़्यादा चिंतित है इस बिल को लेके और वो तो अपने आप ही कर देंगे। अब उसको दो साल और बीत गए, कभी प्रधानमंत्री की जुबान पे ये आया हो तो। तो असल में पहले से भी ये रवैया देखने को मिल रहा है सरकारों का, और इसका तो भरपूर ही है कि जो गुणात्मक रूप से महिलाओं के जीवन में परिवर्तन ला सकते हैं जो जगहें जो हैं, जैसे संपत्ति का अधिकार है, उन जैसे ये निर्णय लेने वाली कमेटियों में पार्टिसिपेशन का सवाल है, डिसीजन मेकिंग बॉडीज में, विधानसभा में और पार्लियामेंट में, तो ये उन जगहों को खास तौर पे लटकाओ लटकाओ, फ्रस्ट्रेट करो और किसी भी तरह से महिलाओं की एंट्री जो है वो होने मत दो उन जगहों के ऊपर, क्योंकि इनको लगता है कि वो कल इन जगहों पे आएंगी तो कल को रिसोर्सेज में भी फिर पूरा उनको बराबरी का वो देना पड़ेगा। तो ये जो थर्टी थ्री परसेंट रिजर्वेशन का सवाल भी जो है, ये एक बहुत ही रणनीतिक सवाल है हमारे एंगल से, और इसमें मतलब ये लगता है कि आ, सरकार जो है आ, चुनाव घोषणा पत्र में रखने के बावजूद मतलब जो है इसके साथ एक तरह की गद्दारी कर रही है।
आज NewsClick में हमारे पास सिर्फ इतना ही समय था। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया। शुक्रिया आपका बहुत बहुत।